ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपके ही YouTube channel see the soul truth lies within में। और आज हम बात करेंगे परमपिता परमात्मा के 21वें दिन के ईश्वरीय वरदान में, जहाँ पर परमात्मा चाहते हैं कि उन्होंने जो हमें ज्ञान दिया हुआ है, गुणों का ज्ञान दिया हुआ है, शक्तियों का ज्ञान दिया कि आत्मा के अंदर कौन सी शक्तियाँ हैं। जैसे कि पहले कोई बात होती थी तो हमारे संकल्पों में हम ब्रेक नहीं लगा पाते थे। संकल्प चलते जाते थे, चलते जाते, चलते थे। ऐसा होता तो ऐसा ना होता, इसने ये ना बोला था तो ये ना होता, काश उसने ऐसा ना किया होता तो ये चीज़ ना होती। फुल स्टॉप लगाना मुश्किल हो जाता था। उसको कहते हैं पावर ऑफ़ ब्रेक। तो हम अपने संकल्पों में भी ब्रेक लगा पाएँ, ये शक्ति भी आत्मा के अंदर है। लेकिन ब्रेक लगा करके क्या वहीं खड़े रहेंगे? नहीं, क्योंकि संकल्प फिर से चलने शुरू हो जाएँगे। तो ब्रेक लगा करके उन संकल्पों को फिर से टर्न करना, वो आना चाहिए। तो ये सारी विद्या हमें कहाँ मिलती है? ब्रह्म कुमारी के सेवन डे कोर्स और उसके बाद में जो भी और चीज़ सिखाई जाती हैं, उसमें ये विद्या मिलती है, जो आप भी ले सकते हैं। तो परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम इन गुणों और शक्तियों के अनुभवी बने। जैसे दुनिया में कहा जाता है कि इनको अनुभव है बिज़नेस का, इनको अनुभव है लॉ का, इनको अनुभव है मेडिकल का, तो डॉक्टर को उस चीज़ का अनुभव है। लेकिन सबसे सबसे बड़ा अनुभव वो है आत्मा के अंदर गुण और शक्ति होना। क्योंकि चाहे सब कुछ चला जाए, धन चला जाए, पोस्ट पोजीशन चले जाए, नाम शान चला जाए, लेकिन अगर आत्मा के अंदर शक्ति है, उसके अंदर गुण है, वो सब कुछ फिर से कमा सकती है आत्मा। तो देखिए आज बाबा कहते हैं आज के वरदान में, परमपिता परमात्मा कहते हैं, श्रेष्ठ पुरुषार्थ द्वारा, पुरुषार्थ भी कैसा होना चाहिए? श्रेष्ठ होना चाहिए। मध्यम या कनिष्ठ, बेकार पुरुषार्थ, आज किया कल नहीं किया, आज मेडिटेशन किया कल छोड़ दिया, पाँच छह दिन मुरली पड़ी फिर मूड ऑफ़ हो गया फिर छोड़ दिया, वो नहीं करना चाहिए। परमात्मा कहते हैं वो तो मध्यम से भी नीचे हो गया। श्रेष्ठ पुरुषार्थ द्वारा हर शक्ति व गुण का अनुभव करने वाले अनुभवी मूर्त भवा। अब जैसे कि ये टूल्स हो गए हमारे लिए, कोई अगर गाड़ी को ठीक करना होता है, आपके पास में प्लायर होता है, आपके पास में डिफरेंट डिफरेंट आपके औजार होते हैं, टूल्स होते हैं, है ना। तो परमात्मा कहते हैं कि उसी तरीके से आपके पास में ये सारे गुण और शक्तियां जो हैं वो टूल्स हैं, वो औजार हैं आत्मा को शांति महसूस कराने के लिए, सुख महसूस कराने के लिए। तो उनको अगर आप यूज नहीं करोगे, इस ज्ञान को अगर आप यूज नहीं करोगे और सही समय पर लगाओगे नहीं, तो उसका फायदा नहीं होगा, तो श्रेष्ठ पुरुषार्थ नहीं कहलाया जाएगा। फिर बाबा कहते हैं विस्तार में, सबसे बड़ी अथॉरिटी अनुभव की है, एक्सपीरियंस की। दुनियावी एक्सपीरियंस एक और, और आध्यात्मिक एक्सपीरियंस एक और। दुनियावी एक्सपीरियंस से हम दुनियावी धन कमा सकते हैं, लेकिन धन कमाया और अगर हमने उसके साथ में बद्दुआएं कमाई, बुरे कर्म करके भी धन कमा सकते हैं, अच्छे कर्म करके भी धन कमा सकते हैं, दुआ कमाते हुए भी धन कमा सकते हैं, बद्दुआ कमाते हुए भी धन कमा सकते हैं। तो एक में क्या होगी, आत्मा की पावर घटती जाएगी और एक में आत्मा की पावर बढ़ती जाएगी। तो परमात्मा कहते हैं सबसे बड़ी अथॉरिटी अनुभव की है। जैसे सोचते और कहते हो कि आत्मा शांत स्वरूप सुख स्वरूप है, तो आत्मा को शांति और सुख महसूस करने के लिए उसके पास में सुख सुविधाएँ होने की ज़रूरत नहीं है। वो तो इस त्वचा के लिए सुख सुविधाएँ होगी, ये शरीर को सुख महसूस कराने के लिए सुख सुविधाएँ होगी। लेकिन आत्मा का सुख, आत्मा की शांति उसके संकल्पों में है, उसके संकल्पों की प्योरिटी में है। तो बाबा कहते हैं, ऐसे एक एक गुण व शक्ति की अनुभूति करो। वो शक्तियाँ हैं, अष्ट शक्तियाँ। आपको उदाहरण के तौर पर अगर बताया जाए तो सहन करने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, परखने की शक्ति कि ये आत्मा के अंदर कहीं लोभ तो नहीं है, ये आत्मा कहीं घृणा से या नफरत से तो नहीं आपके साथ में बात कर रही है, क्योंकि अंदर कुछ, बाहर कुछ। तो जब हम आत्मा MEDITATION करते हैं, हम ज़्यादातर महसूस कर लेते हैं कि अंदर कुछ या बाहर कुछ वाली आत्मा कौन है, और अगर उस चीज़ की अनुभूति कम होती है तो फिर हम धोखा खा लेते हैं। वो होता है। तो परमात्मा कहते हैं उस शक्ति को बढ़ाना है, उस अनुभवों को बढ़ाना है। ऐसे एक एक गुण व शक्ति की अनुभूति करो और उन अनुभवों में खो जाओ। क्यों? क्योंकि जिस चीज़ में हम खो जाते हैं, उस चीज़ में हम विलीन हो जाते हैं, उसी से हमें सुख मिलना शुरू होता है। तो बाबा कहते हैं इन शक्तियों के और गुणों के अनुभव में खो जाओ। जब कहते हो शांत स्वरूप, तो स्वरूप में स्वयं को, दूसरे को शांति की अनुभूति हो। तो ये नहीं कि थोड़ी देर के लिए आपने शांति महसूस करी, फिर से आप उत्तेजना में आ गए, गुस्से में आ गए, ईर्ष्या में आ गए, घृणा में आ गए, और फिर से माहौल चेंज कर दिया आपने पूरे परिवार का, या और उस ऑर्गेनाइजेशन का, या उस ऑफिस का, या उस बिजनेस प्लेस का। फिर बाबा कहते हैं शक्तियों का वर्णन करते हो, लेकिन शक्ति व गुण समय पर अनुभव में आए। सिर्फ वर्णन नहीं करना है, सही समय पर वो अनुभव आपको हो। अनुभवी मूर्त बनना ही श्रेष्ठ पुरुषार्थ की निशानी है। तो अनुभवी मूर्त बनना ही श्रेष्ठ पुरुषार्थ की निशानी है। क्यों? क्योंकि बिना अनुभव किए आपको, अगर आप गुण और शक्तियों का अनुभव नहीं करते हैं तो आपको उनका फल, उनका फल नहीं चखा, टेस्ट नहीं किया, तो फिर आपको ज्ञान के अंदर भी कुछ अच्छा नहीं लगेगा। ज्ञान सुनने के लिए अच्छा लगा, लेकिन ज्ञान को इस्तेमाल नहीं किया, टूल्स को इस्तेमाल नहीं किया। सामने गाड़ी पड़ी है, टूल्स हैं आपके पास में, आपने देख भी लिया टूल्स को यूज कैसे करना, लेकिन उसका आपने इस्तेमाल नहीं किया, आपको अनुभव नहीं हुआ, आपको खुशी नहीं होगी कि आपने इस चीज़ को ठीक कर दिया। इसी तरीके से अपने मन के अंदर शांति ले आना, दुख को ठीक कर देना, वो भी रिपेयर कर देना और शांति ले आना, सुख ले आना, ये भी एक कला है। तो उसके लिए हम ब्रह्मा कुमारी में ये टूल्स मिलते हैं हमें। तो ये औजार क्या हैं, उसके लिए तो आपको ब्रह्मा कुमारी इसका सेवन डे कोर्स करना जरूरी है। फिर बाबा कहते हैं अनुभवी मूर्त बनना ही श्रेष्ठ पुरुषार्थ की निशानी है। तो अनुभवों को बढ़ाओ। किन चीजों के अनुभव? इन शक्तियों और गुणों के इस्तेमाल के अनुभव से कैसा महसूस होता है, उस चीज को बढ़ाने के लिए परमात्मा कहते हैं। तो आज के ईश्वरीय वरदान इसी के साथ में ओम शांति।